आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Comunication mode को आप कैसे चेंज कर सकते हैं। यानी कि अगर आप सिस्टम के अंदर मोर्फो से किसी प्रकार का कोई भी वर्क करते हैं, आप ई श्रम कार्ड बनाते हैं या आप पीएम किसान सम्मान निधि योजना में काम करते हैं या मोर्फो से कोई अदर काम करते हैं, तब आपकी मोर्फो वर्क नहीं करती हैं, आपकी ई श्रम कार्ड में वर्क कर रही हैं या पीएम किसान में वर्क नहीं कर रही हैं, यानी कि पीएम किसान में अगर आपकी वर्क कर रही हैं और ई श्रम कार्ड में अगर आपकी वर्क नहीं कर रही हैं, इस बीच आपको Comunication mode change करना होता है, तो वो कैसे आप चेंज करेंगे और आपकी मोर्फो वर्क करने लग जाएगी। तो इस तरीके से इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Comunication mode को कैसे चेंज कर सकते हैं। तो आप वीडियो पे बने रहिए। Comunication mode 0 या 1 करने के लिए सबसे पहले आपको अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पे आना है और आपको माय कंप्यूटर के ऑप्शन पे चले जाना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको सी ड्राइव में क्लिक करके सी ड्राइव को ओपन कर लेना है। सी ड्राइव को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको morpho Rd service का फोल्डर देखने को मिलेगा। आपको morpho Rd service के फोल्डर को ओपन कर लेना है। इसमें आपको बहुत सारी सर्विसेज दिखाई देगी। आप यहाँ पे ही नीचे देखें, आपको यहाँ पे congfigerationSetting का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। congfigerationSetting पे आप डबल क्लिक करेंगे, आपके सामने एक पॉपअप शो होगा, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आप देखेंगे Comunication mode, आप देख सकते हैं Comunication mode यहाँ पे हमारा 1 है। अगर आपका यहाँ पे 0 है तो आप 1 कर लें यहाँ पे, और हमारा 1 है तो हम यहाँ पे 0 कर लेते हैं। यानी कि आपको यहाँ पे चेंज करना है। अगर आपका मोर्फो एक सर्विस में वर्क कर रहा है, यानी कि पीएम किसान में वर्क कर रहा है, ई श्रम में नहीं कर रहा है, यानी कि तो आप यहाँ पे 0 हैं। अगर आपके इसमें तो आप 1 कर लें, हमारे इसमें यहाँ पे 1 था तो हम यहाँ पे 0 कर लेते हैं और फाइल पे क्लिक करके आपको सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव पे क्लिक कर लेते हैं, अब आपका मोर्फो जहाँ पे भी रुका हुआ है आप वहाँ पे ट्राई करेंगे, आप फिर से उस सर्विस को ओपन करके फिर से कस्टमर का आप ट्राई करेंगे तो आपका Comunication mode यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब आपकी मोर्फो यहाँ पे वर्क करने लगेगी, मोर्फो की लाइट चलने लगेगी और आप मोर्फो से वर्क करना शुरू कर सकते हैं और वर्क में भी आपकी मोर्फो की लाइट जल जाएगी।